खयाली पुला अमीर बन जाने के बाद मैं एक नौकर रखूंगा, जो मेरे लिए खरीदारी करेगा, उसके बाद मैं अपने लिए एक महल जैसा आलीशान घर बनवाऊंगा, उस बद्धे से घर में हर प्रकार की भव्य सुख सुविधा होगी, भोजन करने के लिए, आराम करने के लिए और बैठने के लिए उसमें अलग-अलग कमरे होंगे, घर सजा लेने के बाद मैं एक गुणवान, रूपवान और धनवान लडचकी से शादी करूँगा, अपनी पतनी के लिए भी एक नौकर रखूँगा, और उसके लिए अच्छे-अच्छे कपढधे, गहने, वगेरा खर शादी के बाद मेरे 5-6 बच्चे होंगे, बच्चों को मैं खूब लाड़ प्यार से बध्धा करूँगा, और फिर उनके बध्धे हो जाने के बाद उनकी शादी करवा दूँगा, फिर उनके बच्चे होंगे, फिर मैं अपने पोतों के साथ खुशी-खुशी मिया शेक चिल्ली अपने ख्यालों में लहराते सोचते चले जा रहे थे, तभी उनके पैर पर ठोकर लगी, और सिर पर रखी हुई अंडों की टोकरी धट हाम से जमीन पर आगिरी, अंडों की टोकरी जमीन पर गिरते ही सारे अंडे फूट कर बरबाद हो गए, अंडों के फूटने के साथ साथ मिया शेक चिल्ली के खयाली पुलाव जैसे सपने भी तूट कर चूर-चूर हो गए,